गुड मॉर्निंग यहाँ पर देखिए Awadh series M S second year third semester की इंग्लिश की ये है और यहाँ पर पेपर सेकंड, ठीक, इंडियन लिटरेचर इन इंग्लिश इसका नाम है। आइए पहले इसके सिलेबस को देखते हैं। तो इसमें प्रोज में हिंद स्वराज लिया गया है। हिंद स्वराज को महात्मा गांधी जी ने लिखा है। पोएट्री में कोरोमंडल फिशर, इस पोएम के राइटर हैं, पोएटेस हैं सरोजनी नायडू। दूसरी पोएम है in one salutation to thee, इसके राइटर हैं रविंद्रनाथ टैगोर। तीसरी पोएम है अ मॉर्निंग वॉक, इसके राइटर हैं निजेम एजिकिल। और नेक्स्ट पोएम है इंडियन समर, इसके राइटर हैं जयंता महापत्रा। नेक्स्ट पोएम है small scale reflections on a great house, इसके राइटर हैं के रामानुजम, ठीक है, ए के रामानुजम। और इसके बाद में नेक्स्ट पोएम है माई ग्रैंड मदर्स हाउस, इसकी राइटर हैं कमला दास जी। ओके, और ड्रामा में फाइनल सॉल्यूशंस है। फाइनल सॉल्यूशंस ड्रामा के राइटर कौन है? महेश दत्तानी हैं। कौन है? महेश दत्तानी। और फिक्शन में दो नॉवेल है, Kanthapura, the God of small things. Kanthapura novel के राइटर या नॉवलिस्ट कौन है? राजा राव हैं। The God of small things के नॉवलिस्ट कौन है? अरुंधति रॉय हैं। तो चलिए फिर सबसे पहले देखते हैं very short answered questions. Okay, पहला क्वेश्चन है what are the literary contributions of Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi का लिटरेरी कंट्रीब्यूशंस क्या है? तो देखिए, Gandhi was a prolific writer. Gandhi ji एक प्रोलिफिक राइटर थे। Some of his literary works are, उनके कुछ लिटरेरी वर्क्स हैं। एक तो है Hind Swaraj, published in Gujarati in 1909। Hind Swaraj जो कि गुजराती लैंग्वेज में पब्लिश हुई 1909 ईस्वी में, ठीक है। बाद में ये चीज़ इंग्लिश में पब्लिश हुआ था एक दो एक साल बाद 1910 में। आगे देखिए, ही एडिटेड सेवरल न्यूज़पेपर्स, इन्होंने कई सारे न्यूज़पेपर्स भी एडिट किए, which included Harijan in Gujarati. इनमें से एक है हरिजन जो कि गुजराती में पब्लिश होती थी, इन हिंदी गुजराती में भी, इन हिंदी हिंदी में भी, एंड इंग्लिश लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज में। मतलब ये हरिजन जो इनका न्यूज़पेपर था गुजराती, हिंदी और इंग्लिश तीनों लैंग्वेज में पब्लिश होते थे। एंड नेक्स्ट है Indian Opinion, Young India in English and Navjivan in Gujarati monthly. तो ये सारा इनका वर्क है। नेक्स्ट देखिए, what was Mahatma Gandhi's prose style. Mahatma Gandhi ji की प्रोज स्टाइल क्या थी? तो Mahatma Gandhi's prose style Acquired a prophetic tone as he had to exercise exercise moral influence on his co-workers. The prophetic tone of his style echoes the prophetic utterance of Carlyle and Ruskin, who tremendously influenced him. देखिए, महात्मा गांधी की जो प्रोज स्टाइल है वो एक प्रोफेटिक टोन को एक्वायर कर, करके रखी है, ठीक है। जैसा कि उन्हें प्रैक्टिस करने की नीड थी, एक्सरसाइज की ज़रूरत थी, मोरल इन्फ्लुएंस जिससे वो अपने कोवर्कर्स पर मोरल इन्फ्लुएंस डाल सके। प्रोफेटिक टोन, उनकी स्टाइल की प्रोफेटिक टोन का मतलब प्रोफेटिक अटरेंस, जैसे कार्लाइल और रस्किन का प्रोफेटिक अटरेंस उनके ऊपर पड़ा, और ये जो है कार्लाइल और रस्किन से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे गांधी जी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, whose who is father of prose in India, ठीक, मुल्क राज आनंद। मुल्क राज आनंद को father of prose in India, India में फादर ऑफ प्रोज कंसीडर किया जाता है, तो किसको? मुल्क राज आनंद को। Mulk Raj Anand writing style makes him father of Indian prose. The prose of Mulk Raj Anand characterized by its simplicity and universal appeal managed to retain the essence of rural India. देखिए, मुल्क राज आनंद का जो राइटिंग स्टाइल ही है, यही राइटिंग स्टाइल ही उनको फादर ऑफ इंडियन प्रोज बनाती है। और इसके साथ में मुल्क राज आनंद का जो प्रोज होता था वो अपनी सिंप्लिसिटी और यूनिवर्सल अपील के लिए अपने सिंप्लिसिटी और यूनिवर्सल अपील के लिए करेक्टराइज होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what do you mean by Indian English literature और what do you mean by Indian writing in English. Indian English literature और Indian writing in English refer to the body of work by writers in India who write in English language but whose native or co-native language could be one of the numerous language of India. ठीक है, देखिए इंडियन इंग्लिश लिटरेचर या इंडियन राइटिंग, इंग्लिश में जो इंडियन राइटिंग है ये जो है राइटर्स के द्वारा डिफरेंट वर्क को इंडिकेट करता है इंडिया में, जो कि इंडिया में ऐसे राइटर्स के वर्क को इंडिकेट करता है जो कि इंग्लिश लैंग्वेज में लिखते हैं।
ठीक है, लेकिन जिनका नेटिव या जो को नेटिव लैंग्वेज जो है अलग-अलग है, है, लेकिन वो लिखते हैं इंग्लिश में।
हम्म।
What do you mean by Anglo Indian literature? आप एंग्लो इंडियन लिटरेचर से क्या समझते हैं? Anglo Indian literature was the product of British involvement in India. Anglo Indian literature जो है इंडिया में ब्रिटिश इन्वॉल्वमेंट का एक प्रोडक्ट था। Anglo Indian literature refers to those literature, ये ऐसे लिटरेचर से डील करता है which was written by British, British writers, जहाँ पर, अ, ब्रिटिश राइटर्स लिखते थे, ठीक है, on themes and subjects related to India. India से रिलेटेड सब्जेक्ट और थीम पर ब्रिटिश राइटर्स के द्वारा जब लिखा जाता था तो इस तरह के लिटरेचर को एंग्लो इंडियन लिटरेचर कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, what is the full form of Hind Swaraj? Hind Swaraj का फुल फॉर्म क्या है? The full form of Hind Swaraj in self rule in India. Hind Swaraj का फुल फॉर्म जो है वो है सेल्फ रूल इन इंडिया है। This was the first definitive writing of Mahatma Gandhi in which continues to evoke critical interest the world even now. Next देखिए, what do you know about Mahatma Gandhi? Mahatma Gandhi के बारे में आप क्या जानते हैं? मोहनदास करमचंद गांधी इनका पूरा नाम था। 1869 birth and 1948 death, was an Indian lawyer and anti colonist. Mahatma Gandhi एक इंडियन लॉयर और एंटी कॉलोनी, एंटी कॉलोनियलिस्ट थे। He studied law in London, इन्होंने लॉ की स्टडी लंदन में किया। And then spent 21 years in South Africa, और इसके बाद ये 21 साल तक साउथ अफ्रीका में रहे। फेस्ड दियर रेशियल अटैक्स, और वहाँ पर कई सारे रेशियल अटैक्स को इन्होंने फेस किया। एंड डिस्क्रिमिनेशन और डिस्क्रिमिनेशन को, डिस्क्रिमिनेशन और रेशियल अटैक्स को इन्होंने साउथ अफ्रीका में रहते हुए फेस किया। ही फॉर्मुलेटेड the Satyagraha protest, इन्होंने, इन्होंने सत्याग्रह प्रोटेस्ट को फॉर्म, फार्मुलेट किया। He had a correspondence relations with the Russian novelist Leo Tolstoy. इनका जो है रशियन नॉवलिस्ट लियो टॉल्स्टॉय से एक करस्पॉन्डेंस रिलेशन था। In 1948 he was एसो he was assassinated by Nathuram Godse, a Hindu nationalist. 1948 में एक हिंदू नेशनलिस्ट नाथूराम गोडसे के द्वारा महात्मा गांधी जी की हत्या कर दी गई। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the four ways of Hind Swaraj of attaining freedom? है ना, फ्रीडम को प्राप्त करने के लिए हिंद स्वराज के अनुसार चार तरीका क्या है? तो देखिए, हिंद स्वराज ते Hind Swaraj talks about Indian philosophy of life. Hind Swaraj जो है इंडियन फिलोसफी ऑफ लाइफ के बारे में बताता है। It is dialogue between editor Gandhi ji and the readers. Hind Swaraj जो है एक डायलॉग है, है ना, एडिटर यानी कि खुद गांधी जी, एडिटर और रीडर्स के बीच में एक डायलॉग के फॉर्म में, ये हिंद स्वराज एक डायलॉग के फॉर्म में है, एडिटर और रीडर्स के बीच में। इन this book, इस किताब में, ही talks about home rule Swaraj, मतलब इन्होंने चार तरीके से देश को आज़ाद कराने की बात कही है। किसने? गांधी जी ने। एक पहला है होम रूल यानी कि स्वराज, ठीक है, पहले ये बात करते हैं होम रूल या स्वराज पर। दूसरा है पैसिव रेजिस्टेंस यानी कि सत्याग्रह पर, ठीक है, पैसिव रेजिस्टेंस यानी कि सत्याग्रह पर। और तीसरा है मॉडर्न सिविलाइजेशन, और नेक्स्ट है इंडियन नेशनल नेशनहुड। क्लियर है, इंडियन नेशनहुड। ये चार तरीके से, चारों तरीका क्लियर है। पहला है होम रूल यानी कि स्वराज, दूसरा है पैसिव रेजिस्टेंस यानी कि सत्याग्रह, और तीसरा मॉडर्न सिविलाइजेशन, और नेक्स्ट है Indian national, Indian nationhood. Gandhi ji has said, Gandhi ji ने कहा, ये कहा था, ठीक है, गांधी जी के द्वारा ये कहा गया है that if the Indians want to throw Britishers out of the country, अगर इंडियंस को ब्रिटिशर्स को बाहर निकालना है, then they should adopt these four ways in their life, तब उन्हें इन चार तरीके को अपनी लाइफ में अडॉप्ट करनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है what are the views of Gandhi ji in Hind Swaraj. Hind Swaraj के प्रति गांधी जी का क्या व्यूज है? देखिए, Swaraj refers to individual, sorry, Swaraj refers to individual self rule and nation home rule. Swaraj जो है इंडिविजुअल के सेल्फ रूल और नेशन के होम रूल से रिफर करता है। He said that unless Indians learn to govern themselves, उन्होंने कहा कि जब तक इंडियंस जो है खुद से गवर्न करना नहीं सीखेंगे, India will simply have English rule without the Englishman, तब तक जो इंडिया में इंग्लिश रूल बना रहेगा, भले ही इंग्लिशमैन चले जाएँगे। Individuals have to transform themselves before they can transform society. If we become free India is free. ये करें, अगर हम फ्री होंगे तब इंडिया भी फ्री हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is true civilization by Gandhi ji. Gandhi ji के द्वारा ट्रू सिविलाइजेशन क्या है? देखिए, we should not follow the ways of British people, हमें ब्रिटिश लोगों के तरीकों को फॉलो नहीं करना चाहिए। They have become made for the material gains. और वो जो हैं, ये ब्रिटिशर्स जो हैं, ये मटेरियल गेन्स के लिए पागल बन गए हैं, पागल बन चुके हैं। ठीक है, ये जो मटेरियलिस्टिक प्लेजर के लिए पागल बन बने हुए हैं। This is not our culture, ये हम लोग का कल्चर नहीं है। Our culture is that Indians should embrace modern education and reject most western machinery. हमारा कल्चर ये है कि हमें मॉडर्न एजुकेशन को एम्ब्रेस करना चाहिए और इसके साथ में वेस्टर्न मशीनरी को रिजेक्ट कर देनी चाहिए। विद सम एक्सपेक्टेस एक्सेप्शंस, कुछ एक्सेप्शंस, कुछ चीज़ों को छोड़कर, जैसे प्रिंटिंग प्रेस को छोड़कर, which can help the Indian independence movement, जो कि इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट में हेल्प कर सकता है। We should be faithful to our culture and tradition, हमें अपने कल्चर और ट्रेडिशन के प्रति फेथफुल रहना चाहिए, ये गांधी जी के अनुसार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the central theme of the poem Coromandel Fishers. Coromandel Fishers poem का सेंट्रल थीम क्या है? ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, the theme of the poem is a fisherman encouraging his fellow fishermen to get to work by the dawn. The hard lifestyle of the fishermen and their meager earnings are beautifully portrayed by her. She also focused on the socio-political status of the freedom struggle. देखिए, ये जो पोयम है जिसका नाम कोरोमंडल फिशर्स है, इसकी राइटर सरोजिनी नायडू हैं। इस पोयम का थीम ये है कि फिशरमैन जिनको जो है काम करना पड़ता है, एक संध्या तक काम करना पड़ता है, इनकी लाइफ स्टाइल, फिशरमैन की जो लाइफ स्टाइल होती है बड़ी हार्ड होती है और ये काफ़ी मुश्किल से अपनी अर्निंग्स करते हैं। ठीक है, ये मछलियों से अपनी अर्निंग्स करते हैं और इसके साथ में राइटर सोशियो पॉलिटिकल स्टेटस पर भी फोकस करती हैं। नेक्स्ट देखिए, what is the sweet according to the poet in Coromandel Fishers. Coromandel Fishers में जो है पोएट के अनुसार स्वीट क्या है? तो देखिए, the poet says that the shade of the coconut grove, the scent of the mango grove and the sands on a full moon day with the voices of their loved ones are sweet. यहाँ पर पोएट ये कहती हैं कि जो कोकोनट ग्रोव का जो शेड है, जो मैंगो ग्रो, जो मैंगो ग्रोव का सेंट होता है या जो सेंट्स होता है, यही सब स्वीट होती हैं। But the kiss of the spray, the dance of the wind foam on the sweeter on the sea water is sweeter. अच्छा, एक चीज और देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, why does poet say Why does the poet say the sea is our mother, the cloud is our brother and the waves are our comrades all? मतलब पोएट ये क्यों कहती है कि सी जो है हमारी माँ है और सी जो है हमारी माँ है और क्लाउड हमारा भाई है और वेव्स जो हैं ये साथी हैं। ठीक है, ये फिशरमैन के केस में ये कहती है। A mother brings up her children by nurturing them with love, एक विद लव एंड अफेक्शन। एक माँ जो है अपने बच्चों का पालन पोषण प्यार से करती है। चिल्ड्रन डिपेंड ऑन हर, और बच्चे माँ के ऊपर डिपेंड होते हैं। इन द सेम वे, इसी तरह से fisherman depend on sea for their livelihood. Fisherman जो है अपने जीवन को चलाने के लिए समुद्र पर टिके रहते हैं। Sea feeds them by providing fish, और सी जो है उनको मछली प्रोवाइड करके उनको खाना पाना, खाना की व्यवस्था करवाती है। ठीक है, so the poet says the sea is their mother, इसलिए पोएट कहती है कि सी जो है फिशरमैन के लिए मदर हुई। ठीक, जनरली ब्रदर हेल्प्स डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, और जनरली जो भाई होते हैं डायरेक्टली इनडायरेक्टली रूप से हेल्प करते हैं। इन द सेम वे, इसी तरीके से clouds help fisherman by providing shades while they sail, और इसी तरह से जो है क्लाउड उनको एक शेड्स प्रोवाइड करते हैं जब वे सेल करते हैं। तो क्लाउड ब्रिंग्स रेन, क्लाउड बारिश लाते हैं, which help for an abundance of fish in coastal areas, और इससे क्या होता है कोस्टल एरियाज में बहुत ज़्यादा वो फिश, एबंडेंस ऑफ फिश में फिशरमैन को हेल्प होती है। इस तरह से poet says that cloud is their brother, इसलिए पोएट कहते हैं कि बादल उनके भाई हुए। ठीक है, generally comrades work together and help each other for their mutual survival. Generally जो साथी लोग होते हैं वो साथ साथ काम करते हैं और एक दूसरे के म्यूचुअल सर्वाइवल के लिए सपोर्ट करते हैं, हेल्प करते हैं। Waves help the fisherman to sail catching fish, इसी तरह यहाँ पर वेव्स जो हैं, जो सी वेव्स हैं, ये इन फिशरमैन को फिश को कैच करने के लिए हेल्प करती है। सो द पोएट सेज, इसलिए पोएट कहती हैं that waves are their comrades, की वेव्स जो हैं इन फिशरमैन के लिए कॉमरेड्स का काम करती हैं, कॉमरेड्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, what is critical analysis of, of the poem in one salutation to thee. In one salutation to thee का क्रिटिकल एनालिसिस क्या है? तो देखिए, this poem has been taken from Gitanjali song number 103। This is the last poem of Gitanjali. In one salutation to thee, ये पोएम जो है गीतांजलि का सॉन्ग नंबर 103 से लिया गया है। और ये गी-, अ, ये सॉन्ग नंबर 103 जिसकी फर्स्ट लाइन है in one salutation to thee, ये जो है गीतांजलि का लास्ट पोएम है। और इस पोएम में poet shows his true devotion to God. इस पोएम में पोएट जो है गॉड के प्रति एक सच्ची श्रद्धा भक्ति को जो है दिखाते हैं। The beautiful flowers of the devotion are chained in a beautiful garland to deck his neck with the last lyric which ends in a salutation to thee. और ये इस तरह से ये जो है अंतिम पोएम को भगवान के चरणों में ये अर्पित करते हैं। ठीक, आगे देखिए यहाँ पर comment on the poem in one salutation to thee by Tagore. In one salutation to thee इस पोएम पर कमेंट कीजिए, टैगोर के द्वारा ये लिखी गई है। The last poem of Gitanjali is the last flower of devotion which is the poet which the poet is offering at his feet. The wishes to offer every possession of his to the holy feet with the spirit of contentment, contentment and joy. He surrenders himself to the immanent will. अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन है what do you know about Sarojini Naidu. Sarojini Naidu के बारे में आप क्या समझते हैं? Sarojini Naidu was born in Bengal but she was educated in Hyderabad which was ruled by Nizam of Hyderabad. देखिए सरोजिनी नायडू का जन्म बंगाल में हुआ, लेकिन इनका एजुकेशन हुआ हैदराबाद में। हैदराबाद में निजाम ऑफ हैदराबाद जो रूल करता था। और ये सरोजिनी नायडू एक टैलेंटेड चाइल्ड थी और इन्होंने फर्स्ट पोएम को 11 वर्ष की उम्र में कंपोज किया। और साथ ही सरोजिनी नायडू जो है मैट्रिक मैट्रिकुलेशन एग्जामिनेशन में जो है टॉप किया था, मद्रास यूनिवर्सिटी के मैट्रिकुलेशन एग्जामिनेशन में टॉप किया था, वो भी इनकी एज तब 12 साल की थी। What is the central theme of the Nissim Ezekiel poetry? Nissim Ezekiel poetry का सेंट्रल थीम क्या है? The central theme of the poetry is that urban civilization inflicts on modern modern man. ये कहता है कि अर्बन सिविलाइजेशन जो है वो मॉडर्न मैन को इन्फ्लिक्ट करता है। और इसके साथ में the major themes of his poetry are love. Nissim Ezekiel के पोएट्री का जो मेजर थीम होता है वो क्या होता है? लव होता है, पर्सनल इंटीग्रेशन होता है, इंडियन कंटेम्प्रोरी सीन होता है, मॉडर्न अर्बन लाइफ को दिखाया जाता है, स्पिरिचुअल वैल्यूज को दिखाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the style of writing used by Nissim Ezekiel in his poem in India. Nissim Ezekiel के द्वारा कौन सी स्टाइल ऑफ राइटिंग का यूज किया गया उनके पोएम में? Nissim Ezekiel not only used free verse in his poetry. Nissim Ezekiel अपने पोएट्री में केवल फ्री वर्स का ही यूज नहीं करते हैं, but also mixed it with rhymed lines, बल्कि इसको राइम लाइन के साथ मिक्स कर देते हैं। He wrote his poetry according to his own choice in terms और राइटिंग स्टाइल एंड सब्जेक्ट matter. वो जो है पोएट्री को अपने खुद के चॉइस के अनुसार सब्जेक्ट मैटर या राइटिंग स्टाइल के अकॉर्डिंग लिखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the theme of Morning Walk by Nizim Ezekiel? The scene of alienation begin at school. ये जैसे देखिए स्कूल में एलिनेशन किस का सीन जो है दिखाया गया है। Clung to Ezekiel throughout his life despite his best efforts to come in to come to terms with his country and its people. The alienation theme in the central to his poetry and that colours his entire poetic universe. Next question है, comment on the summary of the poem Morning Walk. The poem was first published in the Unfinished Man volume in 1949। The Morning Walk को अनफिनिश्ड मैन वॉल्यूम में पब्लिश किया गया था उन्नीस सौ उनसठ में। और ये poem, this poem indicates the lonely and modern life of the present world. ये पोएम मॉडर्न मॉर्निंग वॉक, ये पोएम जो है प्रेजेंट वर्ल्ड के मॉडर्न लाइफ और लोनली लाइफ के को इशारा करता है। He criticizes the life in the city and longing to find solace in the rural and natural life. ये जो है सिटी की लाइफ को क्रिटिसाइज करता है और जो है किस तरह से रूरल और नेचुरल लाइफ में एक सोलेस को पाता है। ठीक है, आगे देखें, what are the common features of Jayanta Mahapatra's poetry. Jayanta के महापात्र की पोएट्री का जो है कॉमन फीचर्स क्या है? तो Mahapatra is extensively conscious of the poverty, the plight and the plight of the masses and the women as victim of male lust in our society. It gives his poetry a tragic disillusioned tone. Next question है देखिए, what are the sorry what are the major themes in Jayanta Mahapatra's work. Jayanta Mahapatra's के वर्क का मेजर थीम क्या है? तो देखिए, His poetry is neither narrow nor limited as far as themes are concerned. Jayanta Mahapatra की जो पोएट्री होती थी ना ही नैरो होती थी ना ही लिमिटेड होती थी। Mahapatra deals with various other themes in his poems. This includes human relationships, Indian social problems, love, sex, marriage, morality, human nature and mother nature. देखिए जयंता महापात्रा की जो जो पोएट्री होती थी वो ह्यूमन रिलेशनशिप से, इंडियन सोशल प्रॉब्लम से, love, sex, marriage, morality, human nature और मदर नेचर, इन सबसे डील करती है। नेक्स्ट है what is imagist poetry. Imagist poetry क्या है? Mahapatra's poems belong to the kind of poetry which come into prominence in the early twentieth century.
This poetry come to be known as Imagist poetry. It was an American poet by the name of Ezra Pound started writing this kinds of poetry. This kind of poetry requires free rhythms, concreteness, consciousness of language and imagery. It does not observe the metrical regular, regularity. The poem Indian Summer can be visualized on the basis of the images which have been presented by the poet. Next question है, comment on the use of images in the poem Indian Summer. The poet has used different kinds of images to depict his feelings. Poet जो हैं अपने फीलिंग्स को डिपिक्ट करने के लिए डिफरेंट टाइप के इमेज का यूज करते हैं। इंडियन समर को लिखा है जयंता महापत्रा ने। Jayanta Mahapatra he has used the word songing and with the repetition O sound he tries to induce particular sensation in the minds. Wind is shown singing deeply, longing for something or someone beyond description. The religious images suggests faith is spreading its roots gracefully into sorry gracefully than decay which is occupying the humanity. And lastly, Mahapatra has taken a very traditional image of a good wife. Discuss the summary of the poem Small Scale Reflections on a Great House by A K Ramanujan. ठीक है, तो देखिए, the poem begins with the speaker telling the reader that everything that comes into his house always stays और if, if it leaves comes back again. Some of the most important things that come into the house and stays there are beliefs. Towards the end of the poem, the examples take darker turn. The speaker starts to talk about war and the men in the family who have gone off to flight comes back in body alone. He died while fighting. Despite the distance, they did come home, and this the main theme of the poem. Next, what is Indianness? What is Indianness? Indianness means love for the country and its people, though they may be poor and downtrodden. In the Indian Weavers, the Sarojini picturizes the life of Indian weavers who represent a man of Indian community. Next, what is the poetic style of Kamala Das? The theme of Kamala Das poetry is physical love and her Her writing is intensely lyrical, sometimes soft and musical, sometimes with a bitter edge to it. It's unpretentious and musical, sometimes with a bitter edge. अच्छा, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इस, इसको स्किप कीजिए। Comment on the use of imagery in Kamala Das poetry. Kamala Das ancestral come and her grandmother plays an important role in the maximum images she has employed in poetry. She re-imagines the sea and other things through the imagery. She remembers fortune, time of past and feels nostalgic in the present. Next है write a short note on the lyric of Sarojini Naidu. The lyrics of Sarojini Naidu are personal and subjective, like the lyrics of Milton and John Keats. Sarojini Naidu expresses her home sickness and love for the home land in the following lines. But wherever may I roam, I long for thee, my dear home. Why did the speaker often wish to go to that house? The poet often wished to go to that house because she was emotionally attached to that house since her childhood. She wanted to look through and observe closely through the windows. She wanted to bring back some memories of her beloved grandmother into the room. She once found happenings, sorry, she once found happiness in the small house of her grandmother. Write a short note on picturise, picturization of nature in Sarojini's works. Naidu knows, sorry, sorry, Sarojini Naidu knows that mankind has sprung from earth. Nature is the mother, the nurse, the guide of man. She is delighted to see the beauty of nature. The poem Gordon symbolizes this and the poetess beauty of nature. The poetess demands from God by dint of her sincere devotion and service to God. Next question है what is the theme of the Final Solutions by Mahesh Dattani? Final Solutions is a 3-act play written by Mahesh Dattani. The main themes of this play are communal riots and sexism in society throughout 3 generations. Next है what is the significant what Is the significance of the title The Final Solutions? The term final solutions was a euphemism used by the Nazis to refer to their plan for the annihilation of the Jewish people. Some historia, some historians argue that the usual tendency of the German leadership was to be extremely guarded when discussing the final solutions. What are the major themes in Mahesh Dattani's plays? Patriarchy and gender are the major themes in the plays of Mahesh Dattani, which he has used as a significant tool to give a new face to Indian English drama. Dattani has picked up the highly practical issues of Indian society which has been faced by majority of the people. Next यहाँ पर देखिए, what is the main theme of Kanthapura? It is the story of how Gandhi's struggle for independence from the British came to the typical village of Kanthapura in South India. Kanthapura is a picture of India. Raja Rao is very much influenced by Gandhism thoughts. Raja Rao ने ही कांथापुरा को लिखा था। The theme of the novel is the freedom struggle of India. The other theme of this novel Kanthapura is, is unification of different Indian castes under a Gandhism, Gandhian system of social justice during the fight against British rule of India. Which goddess is worshipped in the novel Kanthapura? The goddess Kancham, Kanchamma domicile is on the Kanchamma hill, is the is the presiding goddess of Kanthapura village. She protects the villagers from famine and diseases. Next question है, why is Velutha called the god of his the god of small things? Velutha symbolizes the god of small things as he enters the world of Rahel and Estha twins and fills it with innocence and joy. He is father figure to them. Velutha is handsome and fearless. He dares to love Ammu, Rahel's mother, a woman of higher social status. What is the gender of the god of small things? The god of small things portrays the struggle of a woman Of a women in the male dominant conservative society. In this novel, women of three generations are discussed. The first generation is about Mamachi, the second is about Ammu, and the finally Rahel. What is the nature of the lyrics? Lyrics has the following qualities: the spontaneity of thought, the brevity, the simplicity of language, the music and the melody of song. What is the Tagore's faith in the spirit in the scriptures of India? Tagore had great faith in the scriptures of India, especially Gita was his favorite. He translated the views of Gita about immortality of soul, which indicates that the soul is immortal. It passes from one torn out body to a fresher one.